Hello friends, my name is Preeti. आप देख रहे हैं exam ten YouTube channel. Friends, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 19 मार्च के करंट अफेयर। शुरू करने से पहले मैं चाहूँगी कि जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर प्रेस करें। इसके अलावा अगर आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को इन सभी विषयों के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं और प्लेलिस्ट में फ्री वीडियो क्लासेस देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं टॉपिक को, देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। हमारा पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में संयुक्त आतंकवाद निरोधी अभ्यास का आयोजन कौन करेगा? तो आतंकवाद निरोधी अभ्यास का आयोजन कौन करेगा? एससीओ। ठीक है, एससीओ का फुल फॉर्म क्या होगा? एससीओ का फुल फॉर्म होता है शंघाई सहयोग संगठन। यहाँ पे देखिए, एक तरफ तो चीन बात कर रहा है संयुक्त आतंकवाद निरोधी अभ्यास की, वहां दूसरी तरफ मैंने आपको पढ़ाया है कि कि इसने मसूद अजहर को बचाने के लिए क्या किया, अभी वीटो पावर का इस्तेमाल तो नहीं किया है, लेकिन इसमें इन्हें रोका है कि मसूद अजहर के खिलाफ कोई भी ऐसा सबूत नहीं मिला है कि अभी उसको हम लोग क्या करें, उसको यूनाइटेड नेशन में हम लोग <clears throat> कोई भी आतंकवादी घोषित कर दे। ठीक, तो अब अगर हम लोग बात करें एससीओ का हेडक्वार्टर का है, तो एससीओ का हेडक्वार्टर है बीजिंग। एससीओ का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बीजिंग में है और 1996 में इसका गठन हुआ था। इस समय इसके सिक्योरिटी जनरल कौन है? इसके सिक्योरिटी जनरल हैं व्लादिमीर नूरो। और भारत और पाकिस्तान दोनों पार्टिसिपेट करेंगे इस शंघाई सहयोग संगठन के आतंकवाद निरोधी अभ्यास में। ठीक, अगला क्वेश्चन हमारा, जलवायु भेद्यता सूचकांक में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? तो जलवायु भेद्यता सूचकांक में भारत में असम और मिजोरम शीर्ष पर है। ठीक, अब असम और मिजोरम से रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होंगे उसको भी हम लोग इस वीडियो में कवर करते हैं। अगर हम लोग बात कर रहे हैं असम के कैपिटल की, तो असम की कैपिटल क्या है? असम की कैपिटल है दिसपुर। ठीक, और इस यहाँ के सीएम कौन है? यहाँ के सीएम है सर्बानंद सोनोवाल। और अगर हम लोग बात करें राज्यपाल की, तो राज्यपाल कौन है? राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। अभी कुछ दिन मैंने कुछ दिन पहले ही मैंने आपको पढ़ाया था करंट अफेयर में कि जो जगदीश मुखी है, असम के राज्यपाल को किसका अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, तो मिजोरम का राज्यपाल भी उन्हें बनाया गया है। ठीक, तो मिजोरम की राजधानी क्या है? आइजोल है। यहाँ के सीएम है जोरमथंगा और यहाँ के भी राज्यपाल कौन है? जगदीश मुखी। देखिए, एक राज्यपाल एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। ठीक, राज्यपाल को अपॉइंट कौन करता है? तो राष्ट्रपति करते हैं राज्यपाल को अपॉइंट। अब असम में क्या क्या इंपॉर्टेंट फैक्ट है, देखिए असम में भारत का सबसे लंबा सड़क रेल पुल है जिसका नाम है बोगीबील पुल। असम में किस नदी पर है? या ब्रह्मपुत्र नदी पर है। इसके अलावा असम में पाया जाता है काजीरंगा राष्ट्रीय वन्यजीव अभ्यारण्य, ठीक। इसमें क्या है, यह एक सींग वाले गैंडे के लिए फेमस है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किसके लिए फेमस है? एक सींग के गैंडे के लिए फेमस है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कि हाल ही में चौथी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का आयोजन कहाँ पे हुआ? तो चौथी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा का आयोजन हुआ है नैरोबी में। नैरोबी क्या है? नैरोबी अफ्रीकी देश केन्या की कैपिटल है, ठीक। अगर हम लोग बात करें कि इसका नाम केन्या क्यों पड़ा, तो माउंट केन्या अफ्रीका की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, इसी के नाम पर इस देश का नाम क्या पड़ा था? केन्या पड़ा था। अब अफ्रीका के रिलेटेड कुछ फैक्ट हम लोग जान लेते हैं, ठीक। जैसे अफ्रीका का गांधी किसे कहा जाता है, तो आपने सुना होगा कि नेल्सन मंडेला को कहा जाता है अफ्रीका का गांधी। इसके अलावा हमारा जो गणतंत्र दिवस 2019 में अगर हम लोग बात करें कि कौन आया था एज अ चीफ गेस्ट, इसमें बुलाया गया था अफ्रीका के राष्ट्रपति साइरिल रामाफोसा को बुलाया गया था एज अ चीफ गेस्ट के रूप में, ठीक। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश की पहली ट्रांसजेंडर अधिकारी कौन बनी? तो मध्य प्रदेश की पहली ट्रांसजेंडर अधिकारी कौन बनी है? संजना सिंह बनी है। ये जो आप इमेज देख रहे हैं किसकी इमेज है? संजना सिंह की, जो कि है मध्य प्रदेश की पहली ट्रांसजेंडर अधिकारी। अब मध्य प्रदेश से रिलेटेड कुछ फैक्ट भी जान लेते हैं। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल। यहाँ के सीएम कौन है? यहाँ के सीएम है कमलनाथ। और दलहन उत्पादन की अगर हम लोग बात कर रहे हैं तो मध्य प्रदेश नंबर वन पे है। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारा बनेगा मध्य प्रदेश से इस साल का, वह यह है कि इंदौर लगातार तीसरी बार स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में नंबर वन स्वच्छ शहर के रूप में है। तीन साल चौथा ये हमारा स्वच्छ सर्वेक्षण था 2019 का, और इसमें इंदौर सबसे स्वच्छ शहर है। लगातार तीन साल से वह इसी पोजीशन पे बना है। इसके अलावा अगर मध्य प्रदेश के कैपिटल भोपाल की बात करें तो भोपाल सबसे स्वच्छ राजधानी है, ठीक। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें विश्व की, तो विश्व का सबसे जो प्रदूषित शहर है वो कौन सा है? गुरुग्राम है विश्व का सबसे प्रदूषित शहर, ठीक। और अगर हम लोग बात करें कि सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी है, तो दिल्ली है सबसे प्रदूषित राजधानी। यह रिपोर्ट किसने दिया था? ग्रीन पीस इंटरनेशनल ने दिया है यह रिपोर्ट, ठीक। कब से कब तक हुआ था स्वच्छता सर्वेक्षण? तो यह 28 दिन में कंप्लीट हुआ, 4 जनवरी से लेकर के 31 जनवरी के मध्य हुआ था और इसमें 4000 प्लस शहरों को सम्मिलित किया गया। इसी के साथ साथ हम लोग यह भी जान लेते हैं कि देश की पहली ट्रांसजेंडर जज कौन सी है, तो देश की पहली ट्रांसजेंडर जज हैं जोयिता मंडल, जो कि कहाँ से बिलोंग करती हैं? वेस्ट बंगाल से, ठीक। देश की पहली ट्रांसजेंडर महिला सॉरी जज, ठीक है। अगला हमारा कि पहली brics sherpa बैठक कहाँ पर संपन्न हुई? तो brics sherpa बैठक संपन्न हुई है कुटिबा में। अब कुटिबा देखिए थोड़ा सा अटपटा नाम है, याद कर लीजिए, कुटिबा ब्राजील का एक शहर है जहां पे brics sherpa की पहली बैठक हुई है।
ब्रिक्स के बारे में अगर हम लोग बात करें तो ब्रिक्स की स्थापना कब हुई थी? सन 2006 में ब्रिक्स की स्थापना हुई थी। और साउथ अफ्रीका इसमें कब शामिल हुआ है? एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो 2010 में साउथ अफ्रीका शामिल हुआ है ब्रिक्स में। ठीक, ब्रिक्स का फुल फॉर्म क्या होता है? देखिए, B for Brazil, R for Russia, I for India, C for हमारा चाइना हो गया एंड उसके बाद एस फॉर हो गया साउथ अफ्रीका। तो ये है ब्रिक्स का फुल फॉर्म। ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, कुर्ग अरेबिका कॉफी को जीआई टैग मिला है जिसे उगाया जाता है कहाँ पे? तो इसे उगाया जाता है कर्नाटक में। इस समय देखिए जीआई टैग दिया जा रहा है, बहुत से उत्पाद, बहुत से वस्तु ऐसी है जिन्हें जीआई टैग दिया जा रहा है। वह एक विशेष प्रकार का भौगोलिक संकेतक है, ठीक है, जो कि विशिष्ट क्षेत्र को प्रदर्शित करता है, तो इसे दिया जाता है जीआई टैग। इसके लिए आप मेरा वीडियो भी देख सकते हैं। अब आइए इसका थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। देखिए एक्सप्लेनेशन में क्या है कि अभी मयूर गुड़ को भी जीआई टैग दिया गया है। अगर आप Daily Current Affairs देखते होंगे तो आपको पता होगा यह कहाँ का है, यह केरल का है। इसके अलावा सिरसी सुपारी को भी जीआई टैग दिया गया है, या सिरसी सुपारी जीआई टैग यह कहाँ पा-, पाया जाता है? तो कर्नाटक में। कर्नाटक में और क्या पाया जाता है आपको पता है, कर्नाटक में भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य और बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान। स्टैटिक जीके के दो ऐसे क्वेश्चन हैं जो कई बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। अब अगर हम लोग बात करें कर्नाटक की कैपिटल क्या है, तो कर्नाटक की कैपिटल है बंगलौर और वहाँ के सीएम हैं एच डी कुमार स्वामी। कर्नाटक में एक स्थान है जिसका नाम है हम्पी। यूनेस्को ने क्या किया, इसे विश्व विरासत स्थल घोषित किया है। ठीक, अब ये देखिए थोड़ा सा ये मैं चाहती तो इसको अलग क्वेश्चन बना देती, लेकिन मैंने इसमें मर्ज कर दिया है। सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी किसने जीता? तो यह जीता है कर्नाटक ने। किसको हरा करके? महाराष्ट्र को हरा करके जीता है। इसका आयोजन किसके द्वारा किया जाता है? तो बीसीसीआई के द्वारा इसका आयोजन किया जाता है। ठीक, ये देखिए ये है कॉफी, कुर्ग अरेबिका कॉफी। तो ये थे हमारे आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और अब हम लोग कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का रिवीजन करेंगे। कल का हमारा पहला क्वेश्चन क्या था? उष्णकटिबंधीय चक्रवात किस जगह पर सबसे ज्यादा प्रभावित कर रहा है? तो उस जगह का नाम क्या था? इदाई। कहाँ पे पड़ता है? मोजाम्बिक। ठीक है, इदाई कहाँ पे पड़ता है? मोजाम्बिक। अगला क्वेश्चन था हमारा कि विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है 15 मार्च को। ठीक है, इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1983 में। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन कि मर्सर जीवन यापन गुणवत्ता रैंकिंग 2019 में किस शहर को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है? तो वियना को प्राप्त हुआ है। वियना कहाँ है? ऑस्ट्रिया की कैपिटल है वियना, जिसे प्राप्त हुआ है मर्सर जीवन यापन गुणवत्ता रैंकिंग में प्रथम स्थान। अगला क्वेश्चन हमारा कि ग्रेटा थनबर्ग को 2019 को नोबेल शांति पुरस्कार के लिए मनोनीत किया गया, या किस देश से है? या बिलोंग करते हैं स्वीडन से। कहाँ से है ग्रेटा थनबर्ग? स्वीडन से। इसके अलावा हमारा अगला क्वेश्चन है कि Africa India joint military training या कहाँ पे इसका आयोजन कहाँ पे किया जा रहा है? तो इसका आयोजन किया जा रहा है पुणे में। कहाँ पे किया जा रहा है? पुणे में। एफ एंड एक्स नाइनटीन इसका नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि विशेष विश्व ओलंपिक खेल 2019 का आयोजन कहाँ होगा? तो इसका आयोजन हो रहा है 14 से लेकर के 21 मार्च के मध्य संयुक्त अरब अमीरात में, ठीक है, यूएई। और अगर हम लोग बात करें ओलंपिक कहाँ होगा, तो ओलंपिक होगा <clears throat> ओलंपिक होगा <clears throat> ओलंपिक होगा हमारा टोक्यो जापान में। कब होगा? 2020 में। और टोक्यो जापान के ओलंपिक में पार्टिसिपेट सबसे पहले क्वालिफाई करने वाले जो पहले भारतीय एथलेटिक्स हैं उनका क्या नाम है? इरफान केटी इनका नाम है। फिर हमारा कि अंडर 17 महिला विश्व कप कहाँ हो रहा है? तो फ्रांस को पीछे छोड़ते हुए यह विश्व कप कहाँ पे हो रहा है? भारत में हो रहा है, अंडर 17 महिला विश्व कप। नेक्स्ट हमारा कि व्यास सम्मान 2018 किसे दिया गया? तो लीलाधर जगूड़ी को, ठीक है, लीलाधर जगूड़ी को दिया गया है व्यास सम्मान। के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है व्यास सम्मान। अगला था हमारा कि मनोहर पर्रिकर का निधन हो गया, वह कहाँ से मुख्यमंत्री थे? वह गोवा के मुख्यमंत्री थे मनोहर पर्रिकर। तो ये थे हमारे कल के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आई थिंक अब आपका रिवीजन भी हो गया है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करना ना भूलें। डेली अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। Thank you friends, thank you so much.